हेलो दोस्तों, ऑनलाइन स्टडी पॉइंट में आपका स्वागत है। और आज की जो हमारी वीडियो है, हम भूगोल का प्रैक्टिस सेट लगाने वाले हैं, जिसमें हम top thirty question of geography discuss करने वाले हैं। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं और बार बार एग्जाम्स में पूछे गए हैं, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। इसके अलावा जो हमारा ऐप है लॉन्च हो चुका है, जिसमें आपको सारा कुछ फ्री है, free PDFs, audio revision, OSP note, सारे जॉब अलर्ट्स, ई बुक सब कुछ मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर के जल्दी से डाउनलोड कीजिए, बिल्कुल भी देरी मत कीजिए। हम देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो कुल्लू घाटी निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों के बीच स्थित है। तो ये कौन-कौन सी आ, हम बात करें माउंटेन रेंजेस हैं जिनके बीच में ये सिचुएटेड है। So the answer is Dhauladhar and the Pir Panjal, ठीक है। और आ, इसकी हम लोकेशन की बात करें तो it is in the Himachal Pradesh and the capital of Himachal Pradesh is Shimla, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं भारत में सबसे प्राचीन वलित पर्वत कौन सी है। तो इसका जो सही आंसर है सभी को पता होना चाहिए, आंसर क्या है इसका? अरावली, ठीक है। भारत में सबसे भारत में और कहें विश्व में सबसे पुरानी है अरावली, ठीक है। एक्सटेंशन जो है इसका गुजरात से स्टार्ट हो जाता है, लेकिन राजस्थान में ये सबसे ज़्यादा मिलता है और दिल्ली में मजनू का जो टीला है वहाँ तक ये गया हुआ है, ठीक है। और इसकी जो हाईएस्ट पीक है वो क्या है? गुरु शिखर, तो ये भी याद रखना है। अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? तो क्या कहलाता है, अभी जस्ट बताया मैंने, क्या? गुरु शिखर। यहाँ पर कहीं ये सिचुएटेड है राजस्थान में और इसकी जो हाइट है that is 1722 metre, ये भी आप याद रखेंगे। पश्चिमी घाट क्या है? तो पश्चिमी घाट जो है एक भ्रंश का गार है, ठीक है। ये क्वेश्चन काफ़ी पूछा जाता है। ये देख सकते हैं आप हमारा जो साउथ इंडिया का एरिया है, यहाँ से लेके यहाँ तक जो हमारे वेस्टर्न घाट्स हैं उनका एक्सटेंशन मिल जाता है। निम्नलिखित में से किस पर्वतमाला को सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है? सो the answer is पश्चिमी घाट, यानी कि जो वेस्टर्न घाट्स हैं उनको क्या सह्याद्री के नाम से भी जाना जाता है। ये आप देख सकते हैं मैप में, ये यहाँ पर सिचुएटेड है, ठीक है। कई कई सारे स्टेट्स इसमें आते हैं, हमारा महाराष्ट्र, कर्नाटका, गोवा सब कुछ इसमें शामिल है। प्रायद्वीपीय भारत में उच्चतम पर्वत चोटी कौन सी है? तो देखिए वर्ल्ड की तो सभी को पता है कौन सी है, तो माउंट एवरेस्ट नेपाल में सिचुएटेड है, 8850 मीटर उसकी हाइट है। इंडिया में क्या है? के टू यानी कि गॉडविन ऑस्टिन, ठीक है। इंडिया की हम बात कर रहे हैं प्रायद्वीपीय जो पेनिनसुलर इंडिया है, तो इसकी जो आ, सबसे ऊंची पर्वत चोटी है तो आंसर है इसका अनाईमुडी। यहाँ कहीं ये सिचुएटेड है, छब्बीस सौ पंचानवे मीटर जो है इसकी हाइट है, ये भी आपको याद रखनी है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं पूर्वी घाट एवं पश्चिमी घाट पर्वत श्रेणियों का सम्मिलन स्थल कहाँ पर है? सो the answer is Nilgiri की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ पर जो पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट है इनका मिलन होता है, ठीक है। यहाँ कहीं ये सिचुएटेड है।
भारत के सबसे दक्षिणी भाग में स्थित पहाड़ियाँ निम्न में से कौन सी हैं? तो इनमें से बताना है, सबसे निचले हिस्से में हम बात करें तो ये आप मैप में देख सकते हैं, ठीक है। ये दोदा बेटा, ठीक है, फिर है अन्नाईमुडी, इसके बाद अन्नामलाई, फिर है कार्डेमम हिल्स, ठीक है, सबसे लास्ट में। तो आंसर क्या होने वाला है? कार्डेमम हिल्स, ठीक है। पूर्वी घाट पर्वत श्रेणी का सर्वोच्च शिखर कौन सा है? So the answer is Jindhagada जो है यहाँ का सर्वोच्च पर्वत शिखर है, ठीक है, यहाँ कहीं जो है ये सिचुएटेड है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं विंध्याचल पर्वत श्रेणी कहाँ स्थित है। तो विंध्याचल पर्वत श्रेणी जो स्थित है मेनली हम बात करें कहाँ ये स्थित है तो मध्य प्रदेश में, ठीक है। ये देख सकते हैं यहाँ पर इसकी हाईएस्ट पीक क्या है, धूपगढ़ है, one three five zero metre जो है इसकी हाइट है। पूर्वी घाट, सॉरी ये तो पिछला क्वेश्चन है। महाद्वीपों के सामान्यतः किस भाग में मरुस्थलों की उपस्थिति पाई जाती है? तो इसका जो सही आंसर है क्या है, पश्चिमी जो वेस्टर्न साइड होता है वहाँ पर, ठीक है। Just because of the direction of winds, तो वहाँ यहाँ से जब विंड्स चलना शुरू होती हैं तो पूरा जो पानी है वो ईस्टर्न साइड पर ही बरस जाता है ना, इसलिए जब वहाँ जाते जाते वो सूखी हो जाती है तो एरिया वो क्या हो जाता है, मरुस्थल में परिवर्तित हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? सो, हम बात करें जो गोबी डेजर्ट है that is in the Mongolia, Kalahari is in the Botswana, Atacama जो है ये भी कहाँ पर है, उत्तरी चिली में, ठीक है। ये सारी आप इनको लोकेशन के साथ भी देख सकते हैं। सो इसका जो सही आंसर है that is Mojave मरुस्थल, ये मैक्सिको में नहीं है। इसके अलावा जो सबसे इंपॉर्टेंट आपको जानना है जो कि मैप में मैंने डाल रखा है, थार डेजर्ट की लोकेशन आप देख सकते हैं हमारे इंडिया में ही है, ठीक है। इसके अलावा जो मोजेव डेजर्ट है वो कहाँ पर है, so it is in the USA, not in the Mexico, ठीक है। पृथ्वी के स्थल पृष्ठ का कितना भाग जो है रेगिस्तान में है, तो इसका हम बात करें आ, आंसर क्या है, पांचवा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं भारतीय मरुस्थल को क्या कहते हैं, तो आंसर क्या है इसका, भारतीय मरुस्थल को थार कहते हैं, सभी को पता है। ये देख सकते हैं आप यहाँ पर मैप में सिचुएटेड है ये, तो राजस्थान में सबसे ज़्यादा एक्सटेंशन मिलता है इसका। विश्व का सबसे बड़ा शीत मरुस्थल कौन सा है, तो it is it is the Gobi, ठीक है। ये रही लोकेशन मंगोलिया। विश्व में सबसे शुष्कतम मरुस्थल कौन सा है, तो इसका जो सही आंसर है that is Atacama, ठीक है। यहाँ पर आटाकामा डेजर्ट जो चील में सिचुएटेड है। विश्व का मरुस्थल विहीन महाद्वीप, तो इसका जो आंसर है वो क्या है, यूरोप। यूरोप में कोई भी रेगिस्तान नहीं है, ठीक है। कालाहारी रेगिस्तान कहाँ पर है, तो it is in the Africa continent, ठीक है। तो हम बात करें दक्षिणी पश्चिमी अफ्रीका में ये सिचुएटेड है, यहाँ कहीं, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है, so the answer is Sahara मरुस्थल। ये भी कहाँ पर, अफ्रीका में ही सिचुएटेड है, ठीक है। ये देख सकते हैं आप लोकेशन। दक्षिणी एशिया का सबसे बड़ा मरुस्थल कौन सा है, तो दक्षिणी एशिया की अगर हम बात कर लें सबसे बड़ा मरुस्थल थार ही है, जो कि हमारे इंडिया में सिचुएटेड है।
गोबी मरुस्थल किस देश में स्थित है? तो ये किस देश में स्थित है? ये है मंगोलिया में, मैंने बता ही दिया था आपको। यहाँ कहीं मंगोलिया जो है सिचुएटेड है, यहाँ ऊपर रशिया, फिर मंगोलिया, फिर चाइना, तो ये एशिया कॉन्टिनेंट में सिचुएटेड है। हिंद महासागर और लाल महासागर को कौन सी जलसंधि जोड़ती है? तो इसका जो सही आंसर है that is Bab el Mandeb, ठीक है, यहाँ कहीं ये सिचुएटेड है। भारत एक अधिकांश क्षेत्र में खारे पानी के मगरमच्छ दुर्लभ हैं, परंतु किस क्षेत्र में खारे पानी के मगरमच्छ आम हैं? तो किस पोर्शन में है? तो उड़ीसा एवं सुंदरबन डेल्टा, यहाँ का जो एरिया है आप देख सकते हैं, ठीक है। पूर्वी तथा पश्चिमी घाट जिस स्थान पर मिलते हैं तो इसका जो सही आंसर क्या है? तो नीलगिरी की पहाड़ियाँ। अरावली और विंध्य क्षेत्र के बीच में कौन सा पठार सिचुएटेड है? So the answer is Malwa का पठार, यहाँ कहीं, ठीक है। मेनली एक्सटेंशन इसका कहाँ पर है? तो एमपी में है। मानस नदी किसकी सहायक नदी है? तो मानस नदी जो है ब्रह्मपुत्रा की सहायक नदी है, ठीक है। ये देख सकते हैं आप, ब्रह्मपुत्रा तिब्बत से जो आती है, यारलांग सांगपो उसका नाम है, फिर अरुणाचल प्रदेश से इंडिया में एंटर करती है, फिर इसके बाद जो है बांग्लादेश में जाती है, वहाँ ये गंगा से मिलती है और विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा सुंदरबन डेल्टा दोनों मिलकर बनाती हैं। भारत में मूंगा रेशम किस एकमात्र राज्य द्वारा उत्पादित किया जाता है? So the answer is Assam, ठीक है, यहाँ पर सिचुएटेड है असम, कैपिटल is Dispur. Guru Shikhar चोटी की लंबाई कितनी है? गुरु शिखर सबसे पहले हम बात करें किसकी हाईएस्ट पीक है, so the answer is Aravalli range, और 1722 मीटर जो है इसकी ऊंचाई है, ठीक है, लंबाई नहीं ऊंचाई। सो, ये हमारी आज की वीडियो थी। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसको ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके अलावा जो फाइव मिनट का चैनल है फाइव मिनट जी के, इसको आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहां आपको फाइव मिनट की शॉर्ट वीडियोस मिल जाएंगी। Thank you.